So good morning, good afternoon, good night, good evening. कैसे हैं सभी लोग? सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम है शिवम तिवारी और आप बच्चों का स्वागत है आपके खुद के प्यारे से चैनल में जिसका नाम है वी आर genius. जैसा कि बच्चों आप लोगों को पता है, इस चैनल के माध्यम से हम लोग आपको एजुकेशन कंटेंट प्रोवाइड कराते हैं और अगर आपको किसी भी एजुकेशन फील्ड में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उस प्रॉब्लम को हम देखते हैं और वीडियोस के माध्यम से आप आप तक पहुंचाते हैं कि आपको आगे चलकर आपकी जर्नी में कभी दिक्कत ना हो। और उसी सीरीज़ में, उसी कड़ी में हम लोग एक नई सीरीज़ का एक आरंभ कर रहे हैं, जहाँ पर मैं क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए फिजिक्स की एक सीरीज़ लेके आया हूँ। इस साल हम कंप्लीट फिजिक्स को इस चैनल पे अपनी सीरीज़ के माध्यम से रखेंगे और जहाँ पर मैं आपको कंप्लीट फिजिक्स पढ़ाऊंगा। ये सीरीज़ होने वाली है उन बच्चों के लिए जो क्लास ट्वेल्थ में अभी सीबीएसई बोर्ड से हैं या किसी भी बोर्ड से हैं। कंटेंट वाइज आपको सारा कंटेंट यहाँ मिलेगा। इवन अगर आप जेई और नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको कंसेप्चुअली दिक्कत है, अगर आपको कंसेप्ट वाइज दिक्कत है, तो यहाँ पर हम वो भी कवर करेंगे। जेई नीट तक के ज़्यादा न्यूमेरिकल्स तो नहीं, बोर्ड तक के तो हम न्यूमेरिकल्स भी कवर करेंगे, जेई नीट के हम कुछ न्यूमेरिकल हद तक कवर करेंगे, बट कंसेप्चुअली मैं आपको जेई और नीट तक की सारी जानकारी देने वाला हूँ इस फिजिक्स की सीरीज में। मतलब इसके बाद आपका फिजिक्स का डर नहीं रहने वाला। देखो जीवन में ना सबके बहुत सारी परेशानियां हैं और कई तरह की परेशानियां, कोई पैसे से परेशान है, कोई दोस्त से, तो कोई किससे, तो कोई किससे, ठीक है। लेकिन सारी परेशानियों का हल आ, देना मुश्किल हो जाता है किसी एक के लिए, बट फिजिक्स भी कहीं बच्चों की कुछ हद तक परेशानी बन जाती है, लेकिन इस परेशानी का हल हम देंगे आपको अपने इस चैनल के माध्यम से। सो, मानता हूँ हमारा सेशन चालू है, कुछ टाइम हो गया है और ये वीडियोस अब जो हमारी ट्वेल्थ की बन रही हैं ये थोड़ा लेट से स्टार्ट हो रही हैं। कोई बात नहीं, मेरा मानना है कि देर आए दुरुस्त आए, लेकिन शुरू करेंगे शुरू से, ठीक है। सो बेटा हम शुरू करते हैं, शुरू से शुरू करते हैं और आज हम लोग चैप्टर नंबर वन करेंगे, इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड, जो कि क्लास ट्वेल्थ का पहला चैप्टर है, ठीक है। और इसका आज ये इंट्रोडक्शन लेक्चर होने वाला है। सो बिना वक्त गवाए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सो, जैसे कि बच्चे आपको मैं बता दूं, अगर आपने क्लास इलेवेंथ के अंदर, ठीक है, आपकी फिजिक्स बहुत अच्छी नहीं रही या आपको आपने किसी तरह से पास आउट कर लिया और आपको इतना समझ नहीं आता, ठीक है, कि भाई सर मेरा इतना अच्छा फिजिक्स नहीं था, तो कोई बात नहीं, ऐसा नहीं कह रहा कि क्लास इलेवेंथ के कंसेप्ट यहाँ यूज़ नहीं होंगे, बिल्कुल भी होंगे, बट मैं आपसे फिर भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आप वेक्टर थोड़ा पढ़ कर आए, आपको वेक्टर पता होना चाहिए, क्योंकि उसका यूज़ तो आपको पूरे आ, पूरे के पूरे सीरीज में रहने वाला है, मतलब पूरी कंप्लीट फिजिक्स में आप वेक्टर तो देखेंगे, क्योंकि क्वांटिटी स्केलर और वेक्टर ही होती हैं, तो इसमें कई क्वांटिटी वेक्टर होंगी, तो आपको vector law of sum addition ये सब आना चाहिए। खैर शुरू करते हैं बेटा एक नई सीरीज। हम लोगों को मैं बता दूं कि इस ट्वेल्थ क्लास में हम लोग पढ़ते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म।
हम लोग क्लास ट्वेल्थ के अंदर पूरा का पूरा क्या पढ़ते हैं? इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। अपने लोगों ने क्लास इलेवंथ के अंदर जो पढ़ा था वो मैकेनिक्स पढ़ा था। कमाल की बात है, यहाँ पर मैकेनिक्स आप बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पर आप लोग पढ़ते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म और आगे बढ़ते हैं थोड़ी सी क्वांटम फिजिक्स, ठीक है। सो कमाल की बात ये हो जाती है यहाँ पर कि आपको क्लास इलेवंथ का मैकेनिक्स यहाँ पर देखने को नहीं मिलता, तो अगर आपको नहीं भी आता तो भी बात चलती है। खैर, तो आपको जैसे कि पता लग गया है कि क्लास ट्वेल्थ में हम सिर्फ और सिर्फ क्या पढ़ते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। तो समझते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म क्या है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म दो वर्ड से मिलकर बना है। इलेक्ट्रो का मतलब होता है इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, मैग्नेटिज्म का मतलब होता है मैग्नेटिक या मैग्नेट बोल सकते हो। बाकी आ, आगे आप इसको पढ़ोगे मैग्नेटिज्म क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, मैग्नेट क्या क्या होता है और इस कौन सी क्वांटिटी है, क्या है, इनके बारे में आप पढ़ोगे। चलिए हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी से। इलेक्ट्रिसिटी के भी हमारे पास दो पार्ट हो जाते हैं। सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी क्या है, हम लोग जहां पर चार्ज की स्टडी करते हैं, किसकी स्टडी करते हैं, चार्ज की, ठीक है। अभी हम बात करेंगे चार्ज क्या होता है। तो जहां पर भी हम चार्ज की स्टडी करते हैं, फिजिक्स की वो ब्रांच जहां पर हम लोग चार्ज की स्टडी करते हैं उसे हम लोग इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं, ठीक है। कई लोग इसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म भी कहते हैं। अब इलेक्ट्रिसिटी जो है, इलेक्ट्रिसिटी दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक है इलेक्ट्रोस्टैटिक, ठीक है, और एक हमारे पास जो दूसरा हो जाता है उसको हम बोलते हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी। जो इलेक्ट्रोस्टैटिक होता है इसका मतलब क्या है, इलेक्ट्रो का मतलब यहाँ पर हमारे पास चार्ज और स्टैटिक का मतलब होता है रेस्ट, ठीक है। इलेक्ट्रो का मतलब यहाँ पर है हमारे पास चार्ज और स्टैटिक का मतलब है रेस्ट। तो चार्ज एट रेस्ट यानी जब हमारा चार्ज रेस्ट पर होगा, जब हमारा चार्ज रेस्ट पर होगा और हम लोग उसकी स्टडी करेंगे कि मतलब भाई कि इस चार्ज पर कितना फोर्स लग रहा है, कितनी फील्ड बन रही है या दूसरे चार्ज पर ये क्या इंपैक्ट डाल रहा है, तो उसको हम कहाँ पढ़ते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक में पढ़ते हैं। तो मैं आपको बताऊं चैप्टर नंबर आपका वन और chapter number two. Chapter number one जो है हमारा electric electric charge and field, और जो चैप्टर नंबर टू है आपका जहां पर आप पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस पढ़ते हैं, ये दोनों ही चैप्टर आपके इलेक्ट्रोस्टैटिक के चैप्टर हैं। यानी यहाँ पर आप हमारे चार्ज मूव नहीं करेंगे, हमारे चार्ज रुके रहेंगे और हम उनकी तब स्टडी करेंगे। क्लियर है क्या? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। करंट इलेक्ट्रिसिटी क्या है बेटा, यहाँ पर जब चार्ज हमारा मूव करने लगेगा, चार्ज is an motion, जब हमारा चार्ज मोशन में आ जाएगा उसकी वजह से एक एनर्जी बनेगी जिसे हम करंट बोलेंगे, और वहां पर हम करंट की स्टडी करेंगे। और चार्ज जब मोशन में होगा, क्या फील्ड, क्या उस पर फोर्स लग रही है, क्या क्या चीज़ें हैं, सारी बातें हम वहां डिस्कस करेंगे। यानी जब हमारा चार्ज मोशन में होता है तब हम लोग पढ़ते हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। ये हमारा चैप्टर नंबर तीन रहेगा। और जब चार्ज मोशन करेगा तब आप पढ़ेंगे कि चार्ज मोशन की वजह से करंट बनता है, एक एनर्जी होती है करंट, और उसी एनर्जी के एकदम परपेंडिकुलर एक दूसरी एनर्जी बनती है जो होता है मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेटिज्म। तो जब चार्ज मोशन करेगा तो आप हम ये भी देखने वाले हैं कि चार्ज मोशन करेगा तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनाएगा, तो वहीं से हम लोग मैग्नेटिज्म भी पढ़ना स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर फोर से। तो ये था बेटा हमारा इंट्रोडक्शन थोड़ा सा इसके बारे में कि हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पढ़ेंगे। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के दो पार्ट और दोनों पार्ट में हम लोग जो आज स्टार्ट करेंगे वो कहाँ से स्टार्ट करेंगे? इलेक्ट्रोस्टैटिक से, जिसका चैप्टर का नाम रहने वाला पहले का इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फ़ील्ड। तो जैसे कि बेटा यहाँ पर लिखा हुआ इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक क्या है? It is a study of electric charge at rest. जब भी हमारा चार्ज रेस्ट पे होगा उसकी स्टडी करी जाएगी तो उसको हम क्या बुलाएँगे? इलेक्ट्रोस्टैटिक। ठीक है, अब बड़ी देर से बात हो रही है चार्ज की, तो चार्ज क्या होता है इसके बारे में समझते हैं। देखो चार्ज को मैं दोनों तरीके से समझाता हूं। आप लोगों ने बचपन में क्लास नाइन्थ में या क्लास इलेवंथ में भी आपने पढ़ा है कि जितनी भी चीजें होती है जो अभी आपके आसपास हैं, है ना, anything they occupy some space and they have the some mass. कोई भी चीज जो कुछ जगह घेरती है और उसके पास कुछ ना कुछ मास होता है तो वो क्या होती है? It is called matter. उसको हम मैटर यानी पदार्थ कहते हैं। और जो मैटर होता है, matter are made up of very tiny particle. जो मैटर होते हैं वो बहुत छोटे छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं। And the tiny particles are called atom, और उन्हीं टीनी पार्टिकल्स को हम कहते हैं atom. And atom are the form will be three sub atomic particle. जो एटम होते हैं वो तीन सब एटॉमिक पार्टिकल से मिलकर बनते हैं, then neutron, proton and electron. जहां पर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन मिलकर न्यूक्लियस बनाता है। इलेक्ट्रॉन जो कि एक नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल होता है, प्रोटॉन जो कि एक पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल होता है। तो ये हमारे दो फंडामेंटल चार्ज होते हैं। तो ये मैंने आपको बताया केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू में कि चार्ज क्या होता है, बट हम तो पढ़ रहे हैं फिजिक्स, तो फिजिक्स के हिसाब से देखते हैं कि चार्ज क्या होता है। So a body possess a body possesses something due to which it has some force of attraction and repulsion. This property is known as a charge. यानी अगर आपके पास कोई बॉडी है, कोई एक बॉडी और एक दूसरी बॉडी है, एक बॉडी दूसरी बॉडी को क्या करती है? अट्रैक्ट करती है। यानी एक बॉडी दूसरी बॉडी को या अट्रैक्शन फील करा रही है या फिर रिपल्शन फील करा रही है, ठीक है। सो वो जो अट्रैक्शन या रिपल्शन फील हो रहा है एक बॉडी को दूसरी बॉडी की वजह से, ये रिपल्शन और अट्रैक्शन जो फील हो रहा है, ये प्रॉपर्टी उसकी, यही क्या है? चार्ज। दोबारा समझो कि जो कोई भी बॉडी है, है ना, ए बॉडी पॉजेस समथिंग, कोई भी body due to which it has a some force of attraction, उसके पास कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है या कुछ रिपल्शन होता है जिससे वो दूसरी बॉडी को अट्रैक्ट या रिपेल करती है। और इसी प्रॉपर्टी को, ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन है, इसी प्रॉपर्टी को हम क्या कहते हैं? चार्ज बोलते हैं। यानी कोई भी चार्ज बॉडी होगी तभी वो एक दूसरे को अट्रैक्ट या रिपेल कर सकती है। तो थोड़ा थोड़ा तो समझ आया कि चार्ज एक प्रॉपर्टी है, किसी भी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी जो अट्रैक्शन या रिपल्शन, यानी अगर आप भी किसी चीज को अट्रैक्ट या रिपेल कर रहे हो तो इसका मतलब आप चार्ज चार्ज हो, ठीक है। कई बार आपने देखा होगा, आपको बोलते हैं जब करंट वगैरह चल रहा होता है कहीं पे तो आप बोलते हैं हाथ मत लगाओ, ये मत लगाओ, क्यों? क्योंकि वो आपको अट्रैक्ट कर लेगा, चिपका लेगा या झटका मार के दूर फेंक देगा। यानी या तो आपको अट्रैक्ट कर लेगा या तो आपको रिपेल कर देगा। क्यों? क्योंकि आपके पास भी चार्ज है और उसके पास भी चार्ज है, यानी आप दोनों के पास ये चार्ज की प्रॉपर्टी है। चार्ज एक प्रॉपर्टी है किसकी? बॉडी की। समझ आएगा? ठीक है। चार्ज का सिंबल जो होता है वो हम लोग क्यू से दिखाते हैं, कैपिटल क्यू, और छोटे चार्जेस को या पॉइंट चार्जेस को हम स्मॉल क्यू से दिखाते हैं। चार्ज की जो यूनिट होती है, एसआई यूनिट, वो कूलम होती है।
जिसको हम कैपिटल सी से दिखाते हैं। ठीक है, अभी हम बात करेंगे, वैसे मैंने आपको बता दिया कि दो इंडिपेंडेंट चार्ज इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। बाकी जब मैं क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज पढ़ाऊंगा अभी जस्ट, तो मैं आपको दोबारा से बता दूंगा। आगे बढ़ते हैं कि हमारे पास तीन तरह की बॉडीज होती हैं। हमारे पास तीन तरह की चार्ज बॉडी होती हैं। कौन कौन सी? पॉजिटिवली चार्ज बॉडी, ठीक है, नेगेटिवली चार्ज बॉडी और एक होती है न्यूट्रल बॉडी। बड़ा सिंपल सा है। पॉजिटिवली चार्ज बॉडी कौन होती है कि if a body has excess amount of positive charge then the body is said to be a positively charge body. अगर किसी बॉडी के अंदर, आपको पता है जैसे कि नॉर्मल सब लोग एटम से बने होते हैं और एटम के पास सेम प्रोटॉन और सेम इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन फिर भी अगर किसी कारणवश किसी बॉडी के अंदर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा है, नेगेटिव के मुकाबले पॉजिटिव ज़्यादा है एक्सेस अमाउंट में, तो वो बॉडी पॉजिटिवली चार्ज बॉडी कहलाती है। एग्जाम्पल के तौर पे कौन कौन सी पॉजिटिवली चार्ज बॉडी है, जैसे आपकी ग्लास की जो रॉड होती है, या आपके जो बाल होते हैं, या जो बिल्ली की स्किन होती है, या आपका वूलन यानी कि ऊन होता है, ये सारे क्या हैं, पॉजिटिवली चार्ज बॉडी के क्या हैं, एग्जाम्पल्स हैं। क्लियर है क्या बेटे? नेगेटिवली चार्ज बॉडी क्या होती है? If a body has excess amount of negative charge that is a body said to be a negatively charge body. अगर किसी बॉडी के पास एक्सेस अमाउंट में कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिवली चार्ज होता है, तो बॉडी क्या कहलाती है, नेगेटिवली चार्ज बॉडी कहलाती है। एग्जाम्पल देखते हैं बेटा, silk, silk cloth, ebonite rod होती है, प्लास्टिक हो गया, और आपका नाइलॉन, नाइलॉन की हमने रस्सियां वगैरह भी देखी होंगी, प्लास्टिक जैसी दिखती है बट नाइलॉन होते हैं, ठीक है। मोजे वगैरह भी कई बार नाइलॉन के बनते हैं, ठीक है। सो वो सारे क्या है, नेगेटिवली चार्ज बॉडी है। न्यूट्रल बॉडी क्या होती है बेटा? न्यूट्रल बॉडी के एग्जांपल्स में तो आप कोई भी एग्जांपल ले लो, कोई भी एक एटम एक न्यूट्रल बॉडी होता है, या कोई भी नॉर्मल एटम से बना होता है, वो क्या होता है, एक न्यूट्रल बॉडी। क्यों? क्योंकि आपको पता है atom has a same, uh, same amount of positive and negative charge. किसी भी बॉडी के पास अगर जितने अमाउंट में पॉजिटिवली चार्ज है उतने ही अमाउंट में अगर नेगेटिवली चार्ज होता है तो उस बॉडी को हम क्या बोलते हैं, न्यूट्रल बॉडी कहते हैं। क्या बोलते हैं? न्यूट्रल बॉडी कहते हैं। किसी, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, समझ में आ रहा है, बिल्कुल अच्छी बात है। अच्छा, अब हम लोग एक बात करते हैं चार्जिंग। चार्जिंग क्या है? चार्जिंग एक प्रोसेस है। चार्जिंग क्या है? एक प्रोसेस है। It is the process of transfer of charge from one body to another body is known as a charging. एक बॉडी से दूसरी बॉडी में चार्ज को जब हम ट्रांसफर करते हैं, एक बॉडी से दूसरी बॉडी में जब हम चार्ज को ट्रांसफर करते, करते हैं, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? चार्जिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? चार्जिंग बोलते हैं। अब किसी बॉडी को चार्ज कैसे करा जा सकता है, कोई एग्जांपल से भी समझेंगे। पहले मैं आपको बताऊं चार्जिंग कितने प्रकार की होती है। चार्जिंग तीन प्रकार की होती है, charging by conduction, charging by friction और चार्जिंग बाय इंडक्शन। कितने तरह की? Charging by conduction, charging by friction और चार्जिंग बाय इंडक्शन। एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे चार्जिंग बाय कंडक्शन, कि जब कोई भी बॉडी किसी के फिजिकली कॉन्टेक्ट में आती है और चार्ज हो जाती है तो उसको हम बोलते हैं चार्जिंग बाय कंडक्शन।
एग्जाम्पल के तौर पे जैसे आपके घर में आप लोग ऐसे चार्जर लगाते हो और अपना फ़ोन कनेक्ट करते हो तो वो क्या होता है, फिजिकली कॉन्टैक्ट में है ना डायरेक्ट करंट के, तो फिजिकली कॉन्टैक्ट की वजह से वो क्या हो जा रही है, बॉडी पूरी चार्ज हो जा रही है। आ रहा है क्या समझ में? जब कोई भी किसी के फिजिकल कॉन्टैक्ट में होके क्या हो जाता है, चार्ज होता है, तो उसको हम बोलते हैं, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं चार्जिंग बाय कंडक्शन। क्लियर है क्या? लिखा भी ऐसा ही है, when a body is charged from physical contact with another body is known as a charging by conduction. Charging by friction को समझते हैं मेरे बच्चे कि जब दो बॉडी को हम आपस में रब करते हैं, जब दो बॉडी को हम आपस में क्या करते हैं, ऐसे रब करते हैं, घिसते हैं, ठीक है। सो एक बॉडी से कुछ चार्ज दूसरी बॉडी में ट्रांसफर हो जाता है। कैसे हो जाता है थोड़ा सा समझ में नहीं आ रहा होगा तो समझते हैं इस चीज़ को, ठीक है। जैसे हमारे पास एक बॉडी है, बॉडी नंबर वन, और एक ये दूसरी बॉडी है, शेप कुछ भी हो सकती है किसी भी बॉडी की, ठीक है। ये बॉडी नंबर टू, इनको हम आपस में क्या कर रहे हैं, रब कर रहे हैं, ठीक है। हम इनको आपस में क्या कर रहे हैं, रब कर रहे हैं। जैसे आप इनको आपस में ऐसे रब करोगे तो होगा क्या, तो देखो आपको पता है दोनों किससे बने, एटम से बने हैं। आपको पता है जब आप बहुत देर तक रब करोगे तो क्या होगा, इसके अंदर जो काइने, आप रब कर रहे हो तो क्या कर रहे हो, काइनेटिक एनर्जी दे रहे हो। काइनेटिक एनर्जी क्या किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। और जो ये हमारी हीट एनर्जी है, तो ये जब हमारे एटम को मिलेगी तो एक टाइम के बाद ये हीट एनर्जी किसमें हो जाती है चेंज, आयनाइजेशन एनर्जी। आपको पता है कि जो हमारा एटम होता है उसके अंदर होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब इलेक्ट्रॉन्स को एटम से बाहर निकलने के लिए क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स को एटम से बाहर निकलने के लिए क्या देनी पड़ती है, एक मिनिमम रिक्वायर्ड एनर्जी देनी पड़ती है, जिसको हम आयनाइजेशन एनर्जी बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, आयनाइजेशन एनर्जी। तो जैसे ही आप इसको रब कर रहे हो तो काइनेटिक एनर्जी, मतलब ये मूव कर रहे हो तो काइनेटिक एनर्जी है। जैसे ही ये काइनेटिक एनर्जी धीरे धीरे किसमें कन्वर्ट हो जाती है, हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। आप अपने हाथ को भी और पाम को भी रख, ऐसे रब करोगे तो आप देखोगे थोड़ी देर बाद आपका हाथ गर्म हो जाता है। तो जैसे ये हीट एनर्जी हमारी एक, हमारी बॉडी की आयनाइजेशन एनर्जी के बराबर हो जाती है, उन दोनों बॉडी में से किसी एटम्स की आयनाइजेशन एनर्जी के बराबर हो जाती है, तो उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स क्या हो जाते हैं, बाहर निकल जाते हैं। और बाहर निकलकर दूसरी बॉडी के, क्योंकि देखो एक बॉडी क्या हो गई, आ, अपने आयंस ट्रांसफर कर रही है, बट दूसरी बॉडी उसके मुकाबले क्या है, पॉजिटिवली चार्ज। तो एक बॉडी से दूसरी बॉडी में क्या हो जाता है, रब करने से चार्ज ट्रांसफर हो जाता है। हाँ, अब ये चीज़ देखना पड़ेगा कि कौन सी बॉडी की आयनाइजेशन एनर्जी कम है, किसकी ज़्यादा है, तो उस पर डिपेंड करेगा कि कौन सी बॉडी से कौन सी बॉडी में चार्ज ट्रांसफर हो रहा है। और अगर आपको आयनाइजेशन वाली बात, थर्मल वाली बात, काइनेटिक वाली बात बिल्कुल नहीं समझ आई तो सिर्फ इतना समझो, दो बॉडी को रब करते हैं, रब करने से अगर ट्रांस चार्ज क्या होता है, ट्रांसफर हो जाता है, तो इसी को चार्जिंग बाय फ्रिक्शन होता है। सर एक एग्जांपल दे दो, तो आपने देखा होगा बच्चे क्या बचपन में बहुत मज़ेदार खेल करते थे, जैसे गुब्बारा लेते हैं, ऐसे बालों में रब करते हैं, उस पर चार्ज कलेक्ट हो जाता है। कैसे, हमारे बालों बालों में पॉजिटिवली चार्ज होता है, प्लास्टिक को रगड़ते हैं, सारा चार्ज जैसे उस पर कलेक्ट हो जाता है, हम लोग क्या करते हैं, ऐसे दीवार पर रख देते हैं और दीवार से वो क्या हो जाता है, चिपक जाता है। क्यों? क्योंकि हम, हमने क्या करा, उसमें चार्ज ट्रांसफर कर दिया। और एक एक एग्जांपल, आप क्या करते हो, अपना फुट्टा लेते हो, स्केल बोलते हैं ना इंग्लिश में, स्केल को ऐसे रगड़ते हो अपने बालों में, उसके बाद आप लोग कागज़ चिपकाते हो, जैसे बचपन में आपने देखा होगा। इवन आप इसको घर पे कर सकते हो, कागज़ के बहुत छोटे छोटे टुकड़े लो और आप अपने बालों में कुछ देर तक स्केल को रब करो प्लास्टिक के, और उसके बाद उसको क्या करो, कागज़ के आगे, आ, आगे रखो, थोड़ी देर बाद देखोगे जैसे उसके पास रखोगे उस पर स्टिक हो जाएगा, चिपक जाएगा। ये एग्जाम्पल हो गया चार्जिंग बाय फ्रिक्शन के, लिखा भी यही है।
अब आ जाते हैं तीसरे तरह की चार्जिंग, चार्जिंग बाय इंडक्शन। ये कौन सी चार्जिंग है? चार्जिंग बाय इंडक्शन को समझते हैं, ठीक है। <clears throat> चार्जिंग बाय इंडक्शन को मैं यहाँ डायग्राम बना देता हूँ समझाने के लिए। जब बेटा बिना किसी फिजिकल कॉन्टैक्ट के एक बॉडी से दूसरी बॉडी में चार्ज ट्रांसफर हो जाए, यानी एक बॉडी बिना किसी फिजिकल कॉन्टैक्ट के दूसरी बॉडी से चार्ज हो जाए, तो इसको हम बोलते हैं चार्जिंग बाय इंडक्शन। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो ये हमारे पास एक बॉडी है, ठीक है, और आपको मैं बता दूं ये जो बॉडी है इस पर आपको पता है ना सब पे क्या होता है, नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज सेम अमाउंट में होता है। अब इस पे क्या है, सारे चार्जेस नेगेटिव भी हैं पॉजिटिव भी है। हमने क्या करा, इसके पास ना हम एक रॉड लिया है जो कि क्या है, मान लेते हैं हम लोग कौन सी इब्नोइट रॉड लिया है, क्या लिया है, इब्नोइट रॉड। इब्नोइट रॉड क्या होती है, नेगेटिवली चार्ज रॉड होती है। तो हमने क्या करा, एक इब्नोइट रॉड लिया है, ये नेगेटिवली चार्ज है। जैसे ही इसके पास ये रॉड आएगी तो होगा क्या, होगा ये कि चार्ज नेगेटिव, आपको पता है, आपको मैं बता दूं ये बचपन में भी आपने पढ़ा है, same charge same same charge होते हैं, जैसे अगर सेम चार्जेस रिपेल करते हैं एक दूसरे को, और अपोजिट चार्जेस क्या करते हैं भाई, अपोजिट चार्जेस क्या करते हैं, अपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को। तो होगा ये कि नेगेटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज को रिपेल करेगा तो सारे नेगेटिव इधर भाग जाएंगे और पॉजिटिव अट्रैक्ट होकर इस साइड आ जाएंगे बिना कोई कॉन्टैक्ट, जब तक आपने छुआ भी नहीं है बट दूर से अट्रैक्शन तो फील हो रही है ना इसको, ये इसके इसके पास रखने से ये सारे पॉजिटिव चार्ज इधर, नेगेटिव चार्ज इधर। और हम क्या करेंगे, हम एक प्रोसेस करेंगे अर्थिंग। अर्थिंग कौन सा प्रोसेस होता है बेटा, है ना, जब आप लोग सारे चार्ज को अर्थ में ट्रांसफर कर देते हो, किसी भी चार्ज को जब आप अर्थ से कनेक्ट करके अर्थ अर्थ में सारे चार्ज को ट्रांसफर कर दो तो इस प्रोसेस को अर्थिंग बोलते हैं। तो बाय the earthing यहाँ पर हम एक वायर लेकर इसकी अर्थिंग करवा देंगे इस तरह से, तो ये सारा नेगेटिवली चार्ज क्या हो जाएगा, अर्थ में ट्रांसफर हो जाएगा और बाकी पूरी बॉडी में क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव चार्ज में बचेगा। तो ये बॉडी क्या हो जाएगी, पॉजिटिवली चार्ज बॉडी कहलाएगी। अब ध्यान से देखो, यहाँ पर ये रॉड इसके फिजिकल कॉन्टैक्ट में नहीं आई है, ये रॉड विदाउट फिजिकल कॉन्टैक्ट, बिना उसको छुए उसने क्या करा, एक बॉडी को पॉजिटिवली चार्ज या नेगेटिवली चार्ज बना दिया, ठीक है। सो इसी को हम क्या बोलते हैं, charging by induction. When a body is charge, जब कोई बॉडी चार्ज हो जाती है without physical touch of another body is known as a charging by induction. इसी को हम क्या कहते हैं, चार्जिंग बाय इंडक्शन कहते हैं। इतनी बात अगर आपको समझ आई है तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, या आपको जो भी उतारना है तो उतार लो वीडियो को पॉज करके। बेटा देखो, अब ना यहाँ से बात करते हैं basic properties of electric charge. Electric charge की बेसिक प्रॉपर्टीज क्या है, तो तीन बेसिक प्रॉपर्टी हैं, एक है एडिटिविटी, एक है क्वांटाइजेशन और एक है कंजर्वेशन। एडिटिविटी, क्वांटाइजेशन और कंजर्वेशन का क्या क्या मतलब है समझना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं एडिटिविटी ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज। कहने का मतलब क्या है कि अगर आप किसी भी बॉडी का नेट चार्ज निकालना चाहते हो, किसी भी बॉडी का नेट चार्ज, जैसे आपके पास जैसे आपके पास एक चार्ज है Q1, एक चार्ज है Q2, एक चार्ज है Q3 और एक चार्ज है Q4, तो आप इन चारों को बोलते हो कि भाई मेरे को चारों को मिलाकर, चारों को जोड़कर मुझे नया चार्ज, नेट जितना चार्ज है वो मुझे बता दो। तो इसमें क्या होता है, इसमें हम डायरेक्ट स्केलर प्रोडक्ट लगाते हैं। अगर आपको नेट चार्ज चाहिए तो हम डायरेक्ट इसमें स्केलर प्रोडक्ट करते हैं Q one Q two Q three and जितने भी आपके चार्जेस हैं उनको आप डायरेक्ट क्या करो, स्केलर सम कर दो, ठीक है, तो आपको नेट चार्ज मिल जाएगा। यानी यहाँ पर आपको वेक्टर सम करने की जरूरत नहीं है। इसी प्रॉपर्टी को हम एडिटिविटी ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज बोलते हैं। It means that the total charge of a system is the algebraic sum of all individual charges located at different point inside the system. आ गया क्या इसको आपको क्या करना है, अलजेब्रिक सम करना है, ठीक है। क्लियर है क्या भाई, समझ में आ रहा है क्या? मेरे मुंह से स्केलर प्रोडक्ट निकल गया था, सॉरी, स्केलर प्रोडक्ट नहीं, अलजेब्रिक सम जो नॉर्मल आप करते हो, ठीक है, जो नॉर्मल सम करते हो डायरेक्ट ऐड कर देते हो ना अलजेब्रिक सम, जैसे दो चार छः डायरेक्ट डायरेक्ट जोड़ दिया। तो अगर आपको जैसे, आपको दो, दो चार्ज दे रखे हैं, दो कूलम का दे रखा है, एक चार कूलम का दे रखा है, तो डायरेक्ट जोड़ दो, चार और दो छः, टोटल चार्जेस बॉडी पे छः कूलम का, सिंपल। आया क्या समझ में? ठीक है, आगे बात करते हैं क्वांटाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज। सबसे पहले क्वांटाइज का मतलब समझो बेटा। क्वांटाइज का मतलब होता, होता है कि कोई भी चीज क्या है, कि वो बटी हुई नहीं है, वो क्वांटाइज्ड है। समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि अगर आप कॉपी लेने जाते हैं तो कॉपी कैसे मिलती है, एक कॉपी, दो कॉपी, तीन कॉपी, चार। या फिर अगर आप पेन लेने जाते हैं तो आपको एक पेन, दो पेन, तीन पेन, चार पेन। ऐसा तो नहीं होता सवा सवा पेन, पौने पेन, आधा पेन, सवा दो पेन, साढ़े तीन पेन। आपको क्या मिलता है, वो चीज़ क्वांटाइज्ड में मिलती है। क्वांटाइज का मतलब एक कंप्लीट मिलती है, जैसे आप उसको एक क्वांटिटी में मिलती है, वन टू थ्री ऐसे, ना कि आधा पौने में। तो वैसे ही कहता है कि जो इलेक्ट्रिक चार्ज होता है वो क्वांटाइज्ड होता है। क्या होता है, क्वांटाइज। या तो बॉडी एक, एक कुलम मतलब ऐसे होगी, या तो एक, एक चार्ज होगी, दो चार्ज में होंगे उसमें, तीन होंगे, चार होंगे, पांच होंगे, क्वांटाइज चार्ज होंगे। उस पर ऐसा नहीं होगा सवा या पौने तीन चार्ज होगा। समझ आ रहा है कि आपको, वो क्वांटाइज्ड होगा। इसी को क्वांटाइजेशन कहते हैं। डेफिनेशन में समझो उसका, या डेफिनेशन से हम उसका फॉर्मूला ड्राइव करते हैं। It state integral number of multiply by the single unit of charge is equal to the net charge of a body. कहने का मतलब क्या है, आप खुद से समझो। मैं आपको बताऊं, जो चार्ज होता है, चार्ज तो देखो छोटे से छोटा बड़े से बड़ा चार्ज होता है, बट जो एक इंडिपेंडेंट फॉर्म में पाया जाता है, सबसे छोटा इंडिपेंडेंट चार्ज वो एक इलेक्ट्रॉन पर होता है, है ना। तो अगर मैं बात करूं चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है minus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलम। ऐसे ही चार्ज ऑन प्रोटॉन पे, जो प्रोटॉन होता है हमारा, उस पर भी इतना ही चार्ज होता है, वन पॉइंट सिक्स प्लस का one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलम। ये इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंटली सबसे छोटे चार्ज हैं, मतलब इनसे भी छोटे चार्ज हो सकते हैं, बट वो इंडिपेंडेंट नहीं होते, वो इस फॉर्म में पाए नहीं जाते। यानी आपको जो सबसे इंडिपेंडेंट और सिंपल फॉर्म में, इंडिपेंडेंट फॉर्म में जो सबसे छोटा चार्ज मिलता है, वो या तो एक इलेक्ट्रॉन होता है, वो तो या तो फिर एक प्रोटॉन होता है। एक इलेक्ट्रॉन पे इतना चार्ज होता है, एक प्रोटॉन पे इतना चार्ज होता है। अब जैसे कोई बॉडी होगी तो उसमें दो इलेक्ट्रॉन होंगे, दो नेगेटिव चार्ज, तीन नेगेटिव चार्ज, चार नेगेटिव चार्ज। एक इलेक्ट्रॉन पे इतना चार्ज तो दो पे कितना होगा, टू से मल्टीप्लाई कर दो। तीन पे कितना होगा, तीन से मल्टीप्लाई कर दो। मतलब एक इलेक्ट्रॉन है तो वन ई, दो इलेक्ट्रॉन तो टू ई, तीन इलेक्ट्रॉन तो थ्री ई, चार इलेक्ट्रॉन तो चार ई। ऐसे नंबर ऑफ एनथ इलेक्ट्रॉन होंगे तो क्या होगा, एन ई।
क्या निकाल रहे हैं? नेट चार्ज निकाल रहे हैं। तो यही हमारा फॉर्मूला बन जाता है क्वांटाइजेशन ऑफ़ चार्ज का। किसी का नेट चार्ज हम किस तरह से निकालते हैं? क्यू is equal to में एन ई यहाँ पर एन होता है नंबर ऑफ़ चार्ज या नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स बोल सकते हो या नंबर ऑफ़ प्रोटॉन बोल सकते हो। ई क्या है? ई है सिंगल यूनिट ऑफ़ चार्ज कि एक सबसे छोटी यूनिट पे चार्ज कितना होता है? कितना होता है भाई एक छोटे से इलेक्ट्रॉन पे? 1.6 point six into ten की बार माइनस कूलम या फिर वन प्रोटॉन पे कितना होता है? 1.6 सेम होता है। तो ये क्या है? सिंगल यूनिट ऑफ़ चार्ज है सिंगल यूनिट ऑफ़ चार्ज यानी आप नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन या नंबर ऑफ़ चार्जेस को एक सिंगल यूनिट ऑफ़ चार्ज से जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको क्या मिलता है? टोटल चार्ज या फिर इसी को हम क्या बोलते हैं? नेट चार्ज क्लियर है क्या? और यही चीज़ आपको समझ में आ रही होगी, यही चीज़ आपको समझाती हो क्वांटाइजेशन ऑफ़ चार्ज चार्ज हमेशा क्वांटाइज होता है, या तो एक चार्ज होगा, दो होगा, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, पाँच, या एनथ इलेक्ट्रॉन होंगे। ऐसा नहीं होगा सवा इलेक्ट्रॉन, ढाई इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, पौने तीन इलेक्ट्रॉन। आ रहा है क्या समझ में? क्वांटाइजेशन का मतलब क्या है? ठीक है, चार्ज क्या होता है? क्वांटाइज होते हैं। आगे बात करते हैं कंजर्वेशन ऑफ़ चार्ज। ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ़ चार्ज फटाफट से देखो, फटाफट से देखो क्या बात है। Conservation of charge according to law of conservation of charge, जहाँ पर भी कंजर्वेशन वाला जाता है वहाँ पर यही वाली line, the charge can neither be created nor be destroyed. ना तो चार्ज बनाया जाता है, ना ही उसका सृजन होता है, ना ही उसका विनाश हो जाता है, बस वो एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रांसफर किया जा सकता है। क्या बात है, है ना। सो हिंदी में कैसे बोलेंगे कि किसी भी चार्ज का, मतलब चार्ज तो इंग्लिश वर्ड है, किसी भी चार्ज का ना तो सृजन किया जा सकता है ना ही विनाश कर किया जा सकता है, बस उसको एक बॉडी से दूसरी बॉडी में क्या किया जा सकता है, ट्रांसफर किया जा सकता है। ठीक है, यानी किसी भी बॉडी का जो टोटल चार्ज होता है आइसोलेटेड सिस्टम में वो क्या होता है, कांस्टेंट। क्या मतलब है सर इसका? इसका मतलब है कि जैसे आपके पास कोई बॉडी है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इसमें चार्ज है टू कुलम पॉजिटिव का, माइनस का थ्री और मान लेते हैं प्लस का फाइव, तो टोटल इस बॉडी पे चार्ज कितना है, पाँच और दो सात, सात में से तीन गए कितने बचे बेटे, सात में से तीन गए कितने बचे, चार। तो इस बॉडी पे जो नेट चार्ज है कितना है, प्लस का चार्ज है। क्लियर है क्या? हमने इस बॉडी को किसी से, मतलब इसी बॉडी को हमने क्या करा, अंदर से ऐसे हिलाया, कुछ भी करा, जिसकी वजह से ये दोनों आपस में रब हुए या कॉन्टैक्ट में आए, या ये इसमें चार्ज हुआ या ये इसमें चार्ज हुआ, कुछ भी हुआ, तो ओवरऑल जो बॉडी का चार्ज आया, मान लेते हैं एक ऐसे चार और एक में पॉजिटिव का और एक में आया ऐसे माइनस का टू, और ऐसे एक बॉडी हमें बोल दिया इस बॉडी पे कितना चार्ज होगा बताओ। तो बेटा किसी भी बॉडी पे जो नेट चार्ज होता है ना वो फिक्स होता है। अब जरा ध्यान से देखो, प्लस फोर माइनस टू, और इसको नहीं पता तो इसको हम ले लेंगे एक्स, और नेट चार्ज कितना था पूरी बॉडी पे, प्लस का फोर, कितना था, प्लस का फोर, तो प्लस का फोर से प्लस का फोर खत्म, तो ये एक्स कितना आ जाएगा इधर, प्लस का टू, ये टू इधर माइनस का तो इधर आ जाएगा प्लस टू, तो इससे क्या आ गया प्लस टू, दो चार पाँच छः, छः में से दो गए कितने बचे चार, तो अभी भी नेट बॉडी का चार्ज क्या है, कॉन्स्टेंट है, फिक्स है, कितना है चार कुलम। इसी को बोलते हैं आइसोलेटेड। किसी भी आइसोलेटेड सिस्टम का, किसी भी आइसोलेटेड बॉडी का जो चार्ज होता है वो कंजर्व होता है, जितना होता है उतना ही होता है। हाँ, वो हो सकता है कि अंदर ही अंदर एक दूसरे से ट्रांसफर्ड हुआ हो या एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर हुआ, बट उस पूरे सिस्टम के अंदर देखोगे ये एक सिस्टम है, जैसे एक कमरा है, है ना, या फिर एक कमरा है या एक पूरी बॉडी है, उसमें कई सारे एटम्स हैं, तो आपस में एटम टकरा रहे हैं, इधर से उधर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं, किसी भी प्रोसेस से चार्जिंग हो रही है इधर से उधर, बट चार्जर ट्रांसफर हो रहे हैं, लेकिन अगर उस पूरे सिस्टम को आप देखोगे तो चार्ज जितना था उतना ही है, कंजर्व है, इसी को कंजर्वेशन ऑफ चार्ज बोलते हैं। अब कुछ न्यूमेरिकल करते हैं बेटा क्वांटाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज पे, ठीक है। मैं इसको रब कर दूँ जरा, अगर आप लिखना चाहते हो या स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो ले लो, मैं साइड का मिटा दूँ, ठीक है। सो फटाफट से न्यूमेरिकल करते हैं, तो कॉपी पेन तो जरूर अपने साथ रखा करो बेटा, क्योंकि साथ साथ ना फिजिक्स पढ़ रहे हो, ठीक है। वैसे तो मेरे हिसाब से कोई भी सब्जेक्ट पढ़ो साथ में कॉपी होनी चाहिए, जो समझ में आए उसको साथ साथ लेना चाहिए। इवन ऐसे वाले जहाँ पे लॉजिकल सब्जेक्ट्स हैं, जहाँ पर न्यूमेरिकल्स होते हैं, वो तो उसमें तो रखना चाहिए और खुद से ट्राई करना चाहिए। सो, सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है, एक comb drawn through a person hair, एक कंघी है, पर्सन एक आदमी है, वो अपने बाल झाड़ रहा है, ठीक है, और उस कंघी के अंदर एक सूखा दिन है, जब उसने बाल झाड़े तो टेन की पावर ट्वेंटी टू इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, to leave the person hair, person के बाल को छोड़कर हट गए और कहाँ पे, कंघी पे जाके चिपक गए। एक आदमी है, मस्त कंघी ली उसने, कंघी से ऐसे बाल झाड़ रहा है और कंघी से बाल झाड़ते झाड़ते उसके बालों से दस की पावर ट्वेंटी टू इलेक्ट्रॉन, इतने इलेक्ट्रॉन यानी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपको दे रखा है। क्या गिवन है, सबसे पहले यही लिखा करो, गिवन क्या है, हमें दे रखा है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी नंबर ऑफ चार्ज, यानी आपको एन दे रखा है, कितना दे रखा है, टेन की पावर ट्वेंटी टू दे रखा है। कह रहा है कि वो एक पर्सन के बाल से हटकर कहाँ पे चिपक गए, कंघी पे। अब आपसे बता रहा है कि कंघी पे कैलकुलेट करो नेट चार्ज कितना है, कंघी पे कैलकुलेट करो नेट चार्ज, यानी आपसे क्या पूछ रहा है, नेट चार्ज, यानी आपसे क्यों पूछ रहा है, सिंगल यूनिट ऑफ चार्ज यानी एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होता है, one into one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। अच्छा, यहाँ पर माइनस लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि माइनस साइन सिर्फ ये इंडिकेट करता है वो इलेक्ट्रॉन है या प्रोटॉन है, ये तो हमें खुद से पता है। मैग्नीट्यूड निकाल के देखते हैं सीधा सीधा, मैग्नीट्यूड निकालेंगे, फॉर्मूला क्या लगाएंगे, क्यू is equal to में एन ई, वेयर क्यू निकालना है हमें, एन कितना है टेन की पावर ट्वेंटी टू इंटू में ई कितना है वन पॉइंट सिक्स इंटू में टेन की पावर माइनस नाइनटीन, उन्नीस बाईस में से उन्नीस गए तो कितने बचे, बीस इक्कीस बाईस, तीन बचे। सो हमारे पास वन पॉइंट सिक्स इंटू में टेन की पावर थ्री कूलम चार्ज आ गया नेट। क्लियर है क्या बेटे, समझ में आया क्या? देखो क्वेश्चन ऐसे बन सकते हैं और क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है। देखो calculate the charge carried by the 12.1, यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपको नंबर ऑफ चार्ज यानी एन की वैल्यू इधर रखी है, ई यही रखोगे, ऐसे ही नेट चार्ज निकालोगे। तो ये आप लोग होमवर्क क्वेश्चन है आपका, जैसे ही वीडियो खत्म होगी आप इसको अभी या फिर अभी वीडियो को रोककर आप इस क्वेश्चन को करो और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करो, फेंक कर मारो कमेंट बॉक्स में, कम से कम दूसरे को पता तो लगे कि आप पढ़ रहे हो। मिटो दो क्या मैं से, ठीक है। देखो उसके अलावा देखो क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं, आपसे या तो क्यू पूछ रहा है या तो आपसे एन पूछ सकता है। क्या पूछ सकता है, एन पूछ सकता है। उसके अलावा देखो एक एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये, ठीक है, ये एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है, इसको करने की कोशिश करते हैं। कोशिश क्या करते हैं, कर ही देते हैं यार, हम तो कर ही देंगे, ठीक है, आपको भी समझाते हैं। क्या कह रहा है, how much positive and negative charge Is there in a cup of water. एक कप है वाटर का, पानी से भरा एक कप है, उस कप के अंदर, उस पानी भरे कप में कितने पॉजिटिव चार्ज हैं और कितने नेगेटिव चार्ज हैं, यही आपका सवाल है। ठीक है, तो ये सवाल है कि अपने पास क्वेश्चन नंबर टू, अपने पास एक कप है और इस कप के अंदर भरा हुआ है पानी, ये कप के अंदर भरा हुआ है क्या, वाटर, और ये वाटर जो भरा हुआ है इसमें हमें कैलकुलेट करना है कितने पॉजिटिव चार्ज है कितने नेगेटिव चार्ज है। अब यहाँ तो कुछ दे ही नहीं रखा, तो चलो शुरू कर दें जरा। देखो मैं इसको एनसीईआरटी के ही पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहा हूँ, एनसीईआरटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इन द सेंस इन्होंने कप को अज्यूम करा एनसीईआरटी में 250 ग्राम, तो मैं 250 ग्राम से कर रहा हूँ। बाकी आप कप को 100, जब इसमें गिवन नहीं है ना कि वो कप वाटर कितने ग्राम का है, कुछ, कुछ भी नहीं दे रखा, तो आप अपनी मर्जी से कुछ भी लेट कर सकते हो। आप 100 ग्राम का कप लेट कर लो, 200 ग्राम का कर लो, इवन 100 ग्राम से करोगे तो और आसान होगा। ठीक है, आप 100 ग्राम से भी करके देख सकते हो, मैं 250 से करके देख रहा हूँ या करके दिखा रहा हूँ। सो हम क्या करेंगे, let the cup of water, जो आपका कप ऑफ वाटर दे रखा है आपको, ठीक है, कप ऑफ वाटर दे रखा है, मान लेते हैं हमने अज्यूम करा वो कितने का है, वो 250 ग्राम का है। कप ऑफ वाटर कितना है, 250 ग्राम है। 250 ग्राम है तो इसके अंदर कितना पानी आया होगा, 250 ग्राम पानी आया होगा। 250 ग्राम का कप वाटर, वजन की बात नहीं कर रहे, इसके अंदर पानी भरा उसकी बात करें, 250 ग्राम कप ऑफ वाटर, ठीक है। अच्छा, यानी इसके अंदर पानी जो भरा हुआ है वो 250 ग्राम है। आपको मोलर मास पता है क्या हो, पानी का मोलर मास कितना होता है, मोलर मास ऑफ वाटर कितना होता है भाई, पता है क्या, 18 ग्राम होता है। नहीं पता तो समझ लो, एच टू होता है मॉलिक्यूल का फॉर्मूला, वाटर मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन का होता है 2 ग्राम, प्लस में ऑक्सीजन का होता है 16, तो टोटल कितना हुआ 18 ग्राम हो गया। क्लियर है क्या बेटे? तो मोलर मास ऑफ वाटर 18 ग्राम है, कप ऑफ द वाटर यानी वाटर जो उसमें भरा हुआ है, हमने माना उसके अंदर 250 ग्राम वाटर भरा हुआ है, ठीक है, और उसका मोलर मास हमें ये दे रखा है। तो यहाँ से हम नंबर ऑफ मोल्स निकाल सकते हैं क्या, हम मोल निकालेंगे कितना मोल वाटर है, कितना है, तो 250 बटे में 18, यहाँ से आ जाएगा मोल। अच्छा मोल क्यों अच्छा यार हम मोल क्यों निकाल रहे हैं भाई, आप तो कुछ भी कर रहे हो, आप तो रट के आ गए, आप तो गए किताब में, किताब में आपने आंसर देख रखा है, आप वही बताए जा रहे हो, है ना। हमें कैसे पता लगेगा क्या करना है क्या नहीं करना? अरे यार देखो समझो, तुम खुद समझो, अपने को ना कितना पॉजिटिव चार्ज कितना नेगेटिव चार्ज है ये बताना है, यानी आपको क्यू बताना है। क्यू निकालने के लिए अपने पास क्या दो ही फॉर्मूला है, एन ई, मतलब दो ही कह रहा हूँ, एक ही फॉर्मूला है, Q equal to N E. अब क्यू निकालने है, निकालना ही है तो ये तो वैसे भी पता नहीं हो सकता तुरंत ही। एन ई आपको हमेशा पता होता है वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। एन पता लग जाए तो बात बन जाएगी क्या, एन पता लग जाए तो बात बन जाएगी। हाँ भाई सो मत देखो इधर, एन पता लग जाए तो बात बन जाएगी क्या? हाँ तो क्या अब एन क्या है, एन है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, कि कितने इलेक्ट्रॉन्स या नंबर ऑफ प्रोटॉन या कितने प्रोटॉन होते हैं। अब खुद सोचो, एच टू ओ जो है, एच टू ओ जो मॉलिक्यूल है, एच टू ओ मॉलिक्यूल के अंदर, ठीक है, एक एच टू ओ मॉलिक्यूल में कितने इलेक्ट्रॉन या कितने प्रोटॉन होते हैं आपको पता है। जितना, जितना किसी भी एटम का एटॉमिक नंबर होता है उतना उसके पास इलेक्ट्रॉन या उतना उसके पास प्रोटॉन होते हैं। तो एच टू हाइड्रोजन दो है तो एक हाइड्रोजन पे एक इलेक्ट्रॉन होता है, तो दो हाइड्रोजन पे कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, दो। और ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है आठ, तो आठ, तो दो प्लस आठ, तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हैं? टेन इलेक्ट्रॉन। यानी एक एच टू ओ के मोलिक्यूल पे कितने इलेक्ट्रॉन है? दस। अगर मुझे ये पता लग जाए कि इस पूरे कप में कितने एच टू ओ हैं, एक एच टू है तो दस है उसके पास इलेक्ट्रॉन, मुझे पता लग जाए वहां बीस एच टू ओ है तो मैं बीस को दस से क्या कर दूंगा मल्टीप्लाई, तो मुझे पता लग जाएगा बीस एच टू ओ के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन है। यानी मैं क्या कर रहा हूं, मैं निकालने की कोशिश कर रहा हूं number of particle of H two O, कितने एच टू ओ के पार्टिकल हैं एक कप वाटर में, कितने एच टू ओ के पार्टिकल। अगर मुझे ये पता लग जाए तो मुझे ये तो पता ही है कि एक एच टू ओ के पार्टिकल पे कितना कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। तो जितने भी कप में मॉलिक्यूल होंगे एच टू ओ के, जब मैं वो निकालूंगा तो मैं उसको दस से मल्टीप्लाई कर लूंगा तो मुझे पता लग जाएगा उन सारे मॉलिक्यूल में कितने चार्ज टोटल हैं। तो वहां से मेरा एन आ जाएगा, then मैं ई पुट करके आंसर निकाल दूंगा। समझ आया मैं क्या कर रहा हूँ? तो मैंने यहाँ से मोल निकाला इसलिए क्योंकि आपको पता है मोल का एक और फॉर्मूला होता है, number of particle, number of particle upon में Avogadro, Avogadro number, Avogadro number से क्या करते हैं मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो मोल के बराबर ये भी होता है और मोल का एक फॉर्मूला होता है given mass upon molar mass. ये वाला जो फॉर्मूला लगाया मैंने गिवन मास अपॉन में मोलर मास, ठीक है। तो आपको बताऊं ये चीज़ इसके भी बराबर होगी क्योंकि दोनों मोल के बराबर हैं, तो इन दोनों को आपस में बराबर कर लेते हैं। तो number of H two O particles, कितने नंबर ऑफ एच टू ओ के पार्टिकल हैं अपॉन में एवोगैड्रो नंबर बराबर होगा किसके, गिवन मास कितना है एच टू ओ का अट्ठारह और मोलर मास कितना है भाई, सॉरी गिवन मास कितना है ढाई सौ और मोलर मास कितना है अट्ठारह। एवोगैड्रो नंबर कितना होता है, एवोगैड्रो नंबर होता है six point zero two into में टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, ये इधर डिवाइड हो रहा है उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो number of H two O particle, यहाँ से हम क्या करेंगे number of H two O particle कैसे निकालेंगे, ढाई सौ इंटू में six point zero two into में टेन की पावर ट्वेंटी थ्री अपॉन में एटीन, यहाँ से आ जाएगा हमारे पास number of H two O particle. अपने को क्या पता लग गया भाई कि कितने इस पूरे कप के अंदर ढाई सौ ग्राम जो वाटर का कप है इसके अंदर नंबर ऑफ पार्टिकल होंगे इतने। इसको सॉल्व कर लोगे यहाँ से आ जाएगा number of H two O particle कितने। एक एच टू ओ पार्टिकल में one H two O particle has ten electron या फिर टेन प्रोटॉन, ये बोल सकता हूं क्या मैं? एक एच टू ओ पे कितने इलेक्ट्रॉन या कितने प्रोटॉन होते हैं, हमने मान लिया टेन होते हैं, या इलेक्ट्रॉन ही ले लो, टेन इलेक्ट्रॉन होते हैं, दैट्स इट, खत्म करो, ठीक है। दस इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने प्रोटॉन होते हैं, ये भी बात तुम्हें पता है। तो वहां से आप चार्ज निकाल लेंगे, ठीक है। कैसे कैसे जरा समझो, एक एच टू ओ पे इतने हैं तो यहाँ पर number of H two O particle इतने हैं, तो हमें कितने पे चाहिए दस के लिए, तो सॉरी दस पे कह रहा हूँ, एक पे एक एच टू ओ पार्टिकल पे दस इलेक्ट्रॉन चार्ज है या दस नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है सॉरी, तो इतने सारे एच टू ओ पे कितने होंगे, तो हम क्या करेंगे यहाँ से हम एन निकालेंगे क्या, ढाई सौ इंटू में six point zero two into में टेन की power twenty three by eighteen into में क्या कर देंगे यहाँ पर टेन, इसको कर देंगे टेन, तो ट्वेंटी थ्री का क्या हो जाएगा ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, क्या हो जाएगा twenty four. इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से अपने पास आ जाएगा number of electrons in a cup of water, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन या कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन है इस कप ऑफ वाटर में। यहाँ से एन आ जाएगा तो यहाँ से हम क्या फॉर्मूला लगा लेंगे, हमें तो चार्ज चाहिए था तो नेट पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज, तो Q equal to N E, N यहाँ से निकल जाएगा, जो भी एन आएगा इसको यहाँ रखेंगे। ई कितना है वन पॉइंट सिक्स इंटू में टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, और सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर नेट चार्ज आ जाएगा। एक बार मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ देख के। सो हमारे पास, अ, eight point eight six into में टेन की पावर ट्वेंटी फाइव, ये आ जाएगा हमारे पास eight point eight six into में टेन की पावर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। इसको जब आप सॉल्व कर लोगे तो यहाँ पर आ जाएगा eight point eight six into में टेन की पावर ट्वेंटी फाइव। हाँ, तो इसको जब इससे मल्टीप्लाई कर दोगे eight point eight five six into में टेन की पावर ट्वेंटी फाइव को, इसको जब आपस में सॉल्व करोगे तो आपका जो लास्ट आंसर आएगा नेट चार्ज वो होने वाला है one point three three, one point three three into में टेन की power seven coulomb, that's it, ठीक है। देखो मैं कैलकुलेशन करने में अगर टाइम वेस्ट करता ना तो वीडियो और लंबी जाएगी, इसलिए मैंने आपको सीधा सीधा बता दिया। देखो पैटर्न मैंने पूरा बताया, अब ध्यान दो पैटर्न में कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको खुद से ट्राई करो, मैं तो कह रहा हूँ कि मल्टीप्लाई वगैरह खुद से ट्राई करो, ये तो आपको एग्जैक्ट आंसर है, हो सकता है आपका अप्रॉक्स आए, एक दो पॉइंट से अप्रॉक्स आता है तो कोई दिक्कत नहीं है। वैसे भी जैसे एवोगैड्रो नंबर भी six point two zero two two होता है, तो मैं सिक्स पॉइंट जीरो टू तक ही लिया है, कोई दिक्कत तो नहीं है, समझ में आएगा ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। बेटा इलेक्ट्रिक चार्ज वर्सेस मास, जरा इसका डिफरेंस और समझो। जो इलेक्ट्रिक चार्ज होता है, एक सॉरी, इलेक्ट्रिक चार्ज होता है ये पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है और जीरो भी होता है, ठीक है। मास किसी भी बॉडी, किसी भी जो बॉडी है उसका मास हमेशा पॉजिटिव ही माना जाता है, नेगेटिव या जीरो नहीं होता। इलेक्ट्रिक चार्ज क्वांटाइज होते हैं, but quantization of mass is not yet to established. जो कोई भी हमारी बॉडी होती है, ठीक है, या कोई चार्ज होती है, चार्ज ऑन अ बॉडी, जो चार्ज होता है किसी बॉडी का वो डिपेंड नहीं करता है स्पीड पे, आप चल रहे हो या नहीं चल रहे हो, जितना चार्ज है उतना ही रहेगा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। But mass of the body increase with its speed, जैसे जैसे आपकी स्पीड बढ़ती है वैसे वैसे मास ऑफ द बॉडी बढ़ती है। जैसे ये रिलेशन आपको समझाएगा ये चीज़, इस रिलेशन में सी स्पीड ऑफ लाइट है, ये हमारे पास स्पीड ऑफ लाइट है, और ये जो एम नॉट है ये जब बॉडी रुकी हुई है तब उसका कितना मास है वो है, और वी जब आपकी बॉडी चल रही है किसी वी वेलोसिटी से तो वो वेलोसिटी है ये वी, और ये तब का मास है जब आ, जब आप चल रहे हो किसी वी वेलोसिटी से तब कितना मास आएगा तो वो एम है। इस रिलेशन के अकॉर्डिंग आप देखोगे कि जैसे जैसे आप स्पीड बढ़ाओगे, जैसे जैसे क्या बढ़ाओगे, स्पीड बढ़ाओगे, mass of the body increases with its speed, speed के साथ उसकी बॉडी का भी मास इंक्रीज होता है। हाँ, अब आप बोलते हो ये क्या सर मैं जब दौड़ रहा हूँ तो क्या मेरा मास बहुत, अ, क्या नाम है, बहुत ज़्यादा हो जाता होगा नॉर्मल खड़े होने से? तो हाँ बिल्कुल सही बात है, जब आप चल रहे होते हो, दौड़ रहे होते हो या मूव कर रहे हो तो मोशन में होते हो तो आपका मास ज़्यादा होता है नॉर्मली जो आप, अ, रुके रहते हो उससे। हाँ, लेकिन वो बहुत ज़्यादा इसमें इम्पैक्ट नहीं आता, ये बड़ी बॉडीज़ के लिए ज़्यादा अच्छे से डिफाइन कर पाओगे, क्योंकि सोचो ना आप कितनी भी वेलोसिटी से भागोगे स्पीड ऑफ लाइट से थोड़ी ना तेज़ भाग पाओगे, आपका भी तो हमेशा छोटा ही आएगा ना। चलो बहुत बढ़िया। जो हमारा चार्ज होता है वो कंजर्व होता है, अभी अभी मैंने बताया, बट मास कंजर्व नहीं होता बेटा खुद में, मास कंजर्व नहीं होता, मास एनर्जी में कन्वर्ट होता है और एनर्जी मास में कन्वर्ट होती है। और इसी पे हम लोग जब क्वांटम मैकेनिक्स पढ़ते हैं तो वहाँ हम लोग पढ़ते हैं E equal to M C square.
ठीक है, बेसिकली ये हो जाता है हमारे पास E equal to M C square, यही बताता है relation of the energy convert in mass and mass is converted into energy. जहाँ पर आप एम को बोलते हो सीधा E by C square. Actually में तो ये रिलेशन गया है, लेकिन लोगों ने इसको इस तरह से पढ़ना शुरू कर रखा है एम सी स्क्वायर। ठीक है, कोई बात नहीं, दोनों बातें एक ही चीज़ है, बात एक ही है, जब हम पढ़ेंगे तब बताऊंगा। बाकी यही मैंने बताया, मास खुद में कंजर्व नहीं होता। मास क्या होता है, चेंज होता है एनर्जी में, और एनर्जी चेंज होती है मास में, वाइस वर्सा। एग्जाम्पल देना चाहते हो, अरे यार जैसे कि आपकी बॉडी, आपकी बॉडी में कुछ ना कुछ मास होगा, है ना, और जब आपको मर जाते हो, जला दिया जाता है या फिर दफना दिया जाता है, तो आप क्या करते हो, आप जैसे जलाते हैं तो सारा एनर्जी के, सारा का सारा मास किस में कन्वर्ट हो गया, एनर्जी में, हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, क्या हो गया, उसी में स्टेब्लिश हो गया। ठीक है, सो आपका मास सारा का सारा किस में कन्वर्ट हो गया, एनर्जी में। और उसी तरह से किसी एनर्जी को हम मास में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। मन में आ रहा होगा सर मैं किसी चीज़ को अगर एनर्जी दे रहा हूँ बहुत देर से तो क्या उसका मास इंक्रीज कर सकता है? हाँ बिल्कुल सही बात है, है ना। चलो बहुत बढ़िया, आगे बात करते हैं। A charge body always possesses some mass. जो एक चार्ज बॉडी होती है, कोई भी बॉडी होती है जिसके पास, जो चार्ज होता है उसके पास हमेशा कुछ ना कुछ मास होगा। कोई बॉडी अगर चार्ज है तो उसके पास मास होगा, ये डेफिनेट है। बट ऐसा ज़रूरी नहीं कि एक कोई बॉडी हो जिसके पास मास है उसके पास कोई ना कोई नेट चार्ज हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर कोई बॉडी है उसके पास मास है तो उसके पास कोई ना कोई नेट चार्ज हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। बट अगर वो चार्ज बॉडी है तो उसके पास मास ज़रूर होगा, ये डेफिनेट श्योर है। क्लियर हुआ क्या? तो बेटा आज की वीडियो हमारी इंट्रोडक्शन थी पहले चैप्टर की, और आज की वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको समझ आया होगा, और अगर आपको कोई भी चीज़ का डाउट है तो आप प्लीज़ मुझे मेक श्योर कमेंट करो, मैं उसको अगली वीडियो में जरूर कवर करूँगा कि अगर भाई मैं कोई चीज़ यहाँ पर छूट रही है या कोई चीज़ को मैं उस तरह नहीं बता पाया तो मैं ज़रूर अगली वीडियो में दोबारा से बताना चाहूँगा उसे। ठीक है, सो मेक श्योर, ऐसा कोई प्रॉब्लम होता है तो आप मेरे को बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। बाकी अगली, अगले लेक्चर में हम कूलम्ब्स लॉ लेके आएंगे। सो अभी तक के लिए thank you और पढ़ते रहो।